इन हिंदी को आभी सुस्क्राइब करें और बेल आइकान पर क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हलो फ्रेंट्स आपके अपने यूट्यूब चानल हाल टिप्सक्राइन हिंदी में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे बेसन के उस नुस्की के बारे में जिससे आपके बालों के खुबसूरती में चार चानल लग चाएंगे और लंबे घने बाल आपको आपके पापस मिल जाएंगे फ्रेंट्स आगे हम जानेंगे किस तरह आप इस नुस्की को बनाएं लेकिन इससे पहले दोस्तों मेरी आप से रिक्वेस्ट है अगर आपने हमारे चानल को भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चानल हाल्ट बालो के वहतीफ फाइदे बान है इसलिए हम आपको एक बालो में चार चांद लगाएंगे तो चलिए दोस्तों जान लेते हैं इसमिक्स्टर के बारे में इसे बनाने के लिए आपको जो इंक्रिडेंट्स चाहिए होंगे हैं बेसन, तिल का तेल, कॉक्रने और रोगन, ना उश्मा बूटी का तेल परहमी बूटी शडीला बूटी दोस्तों ये सभी बूटियां आपको बंसारी की दुकान पर असानी से अवलेबल हो जाएंगी तो फ्रेंट्स इस मिश्मा बूटी का तेल और सबसे पहले आप एक बाउल में 125 ग्राम तिल का तेल ले लें फिर आप इसमें एड़ कर 125 ग्राम नारल का तेल, 60 ग्राम रोगन नाग बूटा का तेल, 60 गर्म उश्मा बूटी का तेल और साथ ही आप इसमें चमश बेशन और चडीला बूटी भी डालें आप इस मिक्स्टर को मिला कर एक मिक्स्टर त्यार कर लें ऐसा करने के बाद आप इसे एक साथ को अपने सर में स्केल्प बाइ स्केल्प लगाएं और सुबाट कर धोलीजी इस नुसके को आप हफते में दो बार लगाएं और फिर जादू देखें उमीदे दोस्तों आपको मारी वीडियो पसंद आई होगी तो प्ले इसे लाइक करें श्रायर कीजिए हमारे चानल